नमस्कार दोस्तों, Study Glows में आपका बहुत बहुत स्वागत है। रिसेंटली एक मिसाइल पार्क Agneeprastha की नींव रखी गई है। डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को, जानेंगे पार्क का मेन अट्रैक्शन क्या होगा और कैसे ये हमारे प्यारे बच्चों को प्रोत्साहित करेगा मिसाइल टेक्नोलॉजी की फील्ड में। आइए स्टार्ट करते हैं लेक्चर। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मेरी Facebook प्रोफाइल Rashi Singhal पर पूछ सकते हैं, मैं जरूर आंसर करूंगी। हाल ही में एक मिसाइल पार्क की नींव रखी गई है और ये नींव INS Kalinga में रखी गई है। INS Kalinga एक नेवल एस्टेब्लिशमेंट है जो कि भीमुनीपट्टनम बीच रोड, विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है और ये ईस्टर्न नेवल कमांड के ईस्टर्न नेवल कमांड के अंडर आता है, उसी के अंडर काम करता है। INS Kalinga को 1981 में एस्टेब्लिश किया गया था। ईस्टर्न नेवल कमांड को कब एस्टेब्लिश किया गया था वो कमेंट सेक्शन में आप मुझे लिखकर बताएंगे। और INS Kalinga में ही 2 मेगावाट का सोलर फोटोवोल्टिक प्लांट भी लगाया जाएगा, उसे भी कमीशन किया जाएगा। और ये जो सेंटर का इनिशिएटिव है नेशनल सोलर मिशन, उसके तहत किया जाएगा, जिसमें हम सोलर पावर को प्रमोट कर रहे हैं और इसमें हमें 2022 तक 100 गीगावाट की सोलर पावर जनरेट करनी है। नेशनल सोलर मिशन को 2010 में स्टार्ट किया गया था और ये आप मेरे को कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा कि ये किसने स्टार्ट किया था और इसका इनिशियल टारगेट कितना था। अब तो इसका टारगेट 100 गीगावाट है, जो कि नरेंद्र मोदी जी का जब एडमिनिस्ट्रेशन आया, उनकी गवर्नमेंट आई, उन्होंने इसे बढ़ाकर 100 गीगावाट कर दिया गया था। तो इनिशियल टारगेट कितना था और किसने ये स्टार्ट किया था वो कमेंट सेक्शन में आप मुझे लिखकर बताइएगा। देखिए, जो नेशनल सोलर मिशन है वो national action plan on climate change के 8 कंपोनेंट में से ही एक है। तो बाकी के जो 7 कंपोनेंट बचे वो भी कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर बताइएगा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं अपने मिसाइल पार्क Agneeprastha से Agneeprastha से जुड़े तथ्यों को। देखिए, जो ये INS Kalinga है, इस पार्क में INS Kalinga की पूरी मिसाइल हिस्ट्री को दर्शाया जाएगा। मतलब जितनी भी INS Kalinga में अभी तक उसके एस्टेब्लिशमेंट से लेकर अभी तक जितनी भी मिसाइल्स बनी उन सब का रेप्लिका बनाया जाएगा। उन सब के जो रेप्लिका है उनकी आज तक की INS Kalinga के एस्टेब्लिशमेंट से लेकर आज तक के ग्लिम्स को पूरी तरह से कैप्चर किया जाएगा। INS Kalinga को जैसा मैंने बताया 1981 में एस्टेब्लिश किया गया था, तो 1981 से लेकर अभी तक का पूरा हिस्ट्री यहाँ पर दर्शाया जाएगा। तो जो INS Kalinga है उसमें सारे ऑफिसर्स, सेलर्स और सारी सपोर्ट स्टाफ को डेडिकेट होगा ये जो हमारा मिसाइल पार्क Agneeprastha है। और INS Kalinga को 2018-19 में एक प्रेस्टीजियस यूनिट साइटेशन अवार्ड से भी नवाजा गया था। तो इस पार्क में उस अवार्ड की स्मृतियां भी होंगी। देखिए, जो यूनिट साइटेशन अवार्ड होता है वो एक बेस्ट यूनिट को दिया जाता है जिसने आउटस्टैंडिंग सर्विसेज दी होती है, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी होती है, नोटेबली बैटल फील्ड में। ठीक है, तो ये 2018-19 के प्रेस्टीजियस यूनिट साइटेशन अवार्ड को भी दिखाएंगे, उनकी स्मृतियां भी दिखाएंगे। और जो कि इस पार्क में सारी मिसाइल्स का रेप्लिका बनाया जाएगा। और ये रेप्लिका जो है, जो कि पूरी रेप्लिका होता है एक मिसाइल की पूरी तरह से कॉपी बनाना, ठीक है। तो जो भी मिसाइल्स 1981 से लेकर आज तक हमारे INS Kalinga ने से निकले या उन्होंने एस्टेब्लिश किए, उन्होंने बनाए, ठीक है, तो वो सारे मिसाइल्स यहाँ पर होंगे, उनके रेप्लिका होंगे। और ये जो रेप्लिका होगा मैं आपको बता दूं वेस्ट मटेरियल से बनाया जाएगा, ठीक है। और ये जो पार्क है उसका मेन अट्रैक्शन अब हम डिस्कस कर लेते हैं। इसका main attraction P seventy Amethyst होगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक अंडरग्राउंड एंटी शिप मिसाइल है जो कि इंडियन नेवी को 1988 से 91 तक सर्विसेज दी थी इसने अपनी पूरी। तो इसका पूरा एक मेन अट्रैक्शन ये पी सेवेंटी एमेटिस्ट होगा। तो ये पूरी तरह से इस चीज को दर्शाया जाएगा यहाँ पर, ये मेन अट्रैक्शन पॉइंट होगा। अब देखिए ये जो हमारा मिसाइल पार्क Agneeprastha है, ये हमारे स्कूली बच्चों से लेकर नेवल पर्सनल, उनकी फैमिलीज को पूरी तरह मोटिवेट करेगा मिसाइल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, और उन क्यूरियस माइंड्स की कहानी कहेगा जिन्होंने इन मिसाइल्स को गढ़ा है, ठीक है। देखिए जब बच्चे अपने सामने कोई रेप्लिका देखते हैं, कुछ मिसाइल्स बनती हुई देखते हैं, पूरा उनका कॉपी देखते हैं, तो उनका जो माइंड है वो उस तरफ अट्रैक्ट होता है। तो ये जो माइंड है, कभी-कभी हम देखकर सीखते हैं कुछ चीजों को, देखकर हमारा मन करता है कि हाँ हम भी उस फील्ड में क्यों ना कंट्रीब्यूट करें। तो ये जो मिसाइल पार्क है Agneeprastha, वो इसी चीज में बच्चों को आगे मोटिवेट करेगा। और खाली बच्चों को ही नहीं, जैसा मैंने बताया नेवल पर्सनल और उनकी फैमिलीज, उनकी फैमिलीज में जो बच्चे हैं उन्हें भी मोटिवेट करेगा, ठीक है। तो ये था हमारा डिस्कशन मिसाइल पार्क Agneeprastha को लेकर। मैं जल्द ही एक नए एनालिसिस के साथ दोबारा हाजिर होंगी। टिल then पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you very much.